सभी आदरणीय मुख्यमंत्रीगण, NITI Aayog के उपाध्यक्ष जी, केंद्र में मंत्रिपरिषद के मेरे साथी और सभी अधिकारीगण, NITI Aayog की Governance काउंसिल की इस महत्वपूर्ण मीटिंग में आप सबका हृदय से स्वागत करता हूँ। वैसे तय हुआ था मीटिंग साढ़े दस बजे प्रारंभ होगी, लेकिन जैसे ही मैं आया तो बताया गया कि सब बहुत पहले आके बैठ गए हैं तो तुरंत शुरू कर सकते हैं। तो मैंने कहा ठीक है, तो समय से हम पंद्रह मिनट पहले आज काम प्रारंभ कर रहे हैं, ये एक अच्छी निशानी है। National Institute of Transforming India NITI बदलते वैश्विक परिदृश्य में देश के भविष्य को तैयार करने को, देश को सशक्त करने का एक बहुत ही उचित मंच है। एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहाँ राज्य और केंद्र सरकार मिलकर देश के लिए नीतियाँ तैयार करते हैं, नीतियों को लागू करने के लिए सामूहिक प्रयास करते हैं। आज टीम India फिर अपने संगठित शक्ति के साथ अपने विचारों को साझा करने के लिए यहाँ उपस्थित है। आज दिन भर की चर्चा में आप सबसे अपने विचार सुनने का अवसर मिलेगा। हम सबको एक दूसरे से जानने का, समझने का, सीखने का अवसर मिलेगा। आज गवर्निंग काउंसिल की इस बैठक में हम चर्चा करेंगे कि नीतियों को लेकर के हमारा जो अप्रोच रहा है उसके परिणाम अब तक क्या रहे हैं, क्या कुछ बदलाव की ज़रूरत है, क्या कोई परिवर्तन आवश्यक है। कामकाज के तरीके के में परिवर्तन से लेकर के योजनाओं के इम्प्लीमेंटेशन को लेकर आप सबके सुझावों का स्वागत है।
हम सभी समान जिम्मेदारी से निकले हुए लोग हैं, समान अनुभव से आए हुए लोग हैं। आज भले मैं यहाँ बैठा हूँ, लेकिन मैं अनेक वर्षों तक मुख्यमंत्रियों के बीच बैठ कर के ऐसी मीटिंगों में सुनने समझने का प्रयास करता था और अपनी बात रखने का प्रयास करता था। एक पूर्व मुख्यमंत्री होने के नाते मेरा एक कन्विक्शन है और मेरा विश्वास है कि New India के निर्माण सभी मुख्यमंत्रियों के सहयोग के बिना, उनके संपूर्ण योगदान के बिना कतई संभव नहीं है। इस देश के लोगों के हमसे बहुत सारी उम्मीदें हैं और ये उम्मीदें टीम India द्वारा ही पूरी की जा सकती है। 2022 में जब देश स्वतंत्रता के 75 वर्ष में प्रवेश कर रहा होगा, तब देश की तस्वीर क्या होगी, विकास पथ पर देश कहाँ पहुँचा होगा। मैं समझता हूँ कि हम सबकी सामूहिक जिम्मेवारी है भारत के आज़ादी के 75 वर्ष, इन आने वाले पाँच वर्ष में हम अपने अपने कार्यक्षेत्र में देश को नई ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए कितनी तीव्रता से आगे बढ़ते हैं। आप सबसे बेहतर कौन इस बात को समझ सकता है कि जब भी कोई व्यक्ति महत्वपूर्ण होता है तो उसकी जिम्मेवारी भी सबसे ज़्यादा होती है। हम सब जो इस कमरे में बैठे हैं वो टीम India के प्रतिनिधि हैं, सवा सौ करोड़ देशवासियों की टीम India के प्रतिनिधि हैं। देश के लोगों की आशाएँ आकांक्षाएँ पूरी करने में इस कमरे में बैठे हुए हर किसी की अहम भूमिका है। महात्मा गांधी कहा करते थे, सर्वोच्च आकांक्षाएँ रखने वाले किसी व्यक्ति को अपने विकास के लिए जो कुछ चाहिए वह सब उसे भारत में मिल सकता है।
आज जब इस वर्ष हम चंपारण सत्याग्रह के 100 वर्ष मना रहे हैं, तो उनकी ये बात और भी प्रासंगिक है कि हम अपनी अर्थव्यवस्थाओं को, अपनी व्यवस्थाओं को ऐसी बना सकते हैं, बना रहे हैं, जो देश के साधारण मानवी की सर्वोच्च आकांक्षाओं को पूरा कर सके। क्या हम इस दिशा में तेजी से बढ़ सकते हैं? मेरा मानना है कि इस दिशा में NITI Aayog एक बड़ा कदम है। NITI Aayog को काम करते हुए अब दो वर्ष से ज़्यादा समय हो रहा है। इन दो वर्षों में NITI Aayog ने अपने नीति बनाने से लेकर लक्ष्यों को तय करने और उन्हें पूरा करने के लिए एक सकारात्मक प्रयास शुरू किए हैं। एक ऐसा मंच है, ऐसी संस्थान है जिसका लक्ष्य देश को ट्रांसफॉर्म करना है और ट्रांसफॉर्मेशन के लिए नए विचारों की आवश्यकता है। नए विचारों को लागू करने के लिए नए हौसले और जज्बे की आवश्यकता है। जब सरकार, प्राइवेट सेक्टर और सिविल सोसाइटी तीनों के विचारों का, उनके इनोवेशंस का इंटीग्रेशन होता है, तभी देश आगे बढ़ पाता है। इसके लिए हमें नई कार्य संस्कृति अपनानी पड़ती है। NITI Aayog की विशेष बात यह है कि उसकी ऊर्जा का केंद्र, उसकी ताकत नए विचार हैं। आपने खुद पिछले दो वर्षों में देखा होगा कि आपको अपनी योजनाओं की स्वीकृति के लिए या बजट आवंटन के लिए NITI Aayog नहीं आना पड़ा है। NITI Aayog का आधार एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल कंट्रोल नहीं है। NITI Aayog का आधार उसके विचारों की बहुमूल्यता है और विचारों का आदान प्रदान है। एक दौर ऐसा भी था कि जब नीतियों के निर्माण में सिर्फ सरकारी कर्मचारियों पर ही भरोसा किया जाता था। NITI Aayog ने इस विचार को भी बदला है। सरकारी सिस्टम से अलग स्पेशलिस्ट, युवा प्रोफेशनल्स NITI Aayog में अहम भूमिका निभा रहे हैं। उनके आने से पूरी सोच में एक फ्रेशनेस का अनुभव हो रहा है।
NITI Aayog एक कोलैबोरेटिंग फेडरल बॉडी है, यानी एक ऐसी संस्था जो सभी राज्यों से उनके सहयोग से चलती है। जैसे केंद्र सरकार कई विषयों पर राज्य को सलाह देती है, वैसे ही राज्य भी केंद्र को कई विषयों पर अपनी सलाह दे सकते हैं। बहुत से राज्यों में ऐसी योजनाएँ चलती हैं जो सीधे-सीधे दूसरे राज्यों में अपनाई जा सकती हैं। ऐसा करने पर संसाधन का भी बचाव है और समय का भी। हमारे यहाँ कहा भी गया है कि स्मार्ट वही है जो दूसरे के अनुभव से फायदा उठाता है। जैसे जब ई नाम योजना को डिजाइन किया जा रहा था, तब कुछ राज्यों में छुटपुट अंदाज में किसान ई मार्केट के जरिए अपने फसल बेच रहे थे। उसका फायदा इस योजना को बनाते वक्त उठाया गया। उसी तरह बहुत से ऐसे भी कार्य हुए जिसमें ग्रुप ऑफ Chief Ministers ने अहम भूमिका निभाई है। आप सभी को मालूम है कि 14वें वित्त आयोग ने सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स को कम या खत्म कर देने के लिए कहा था। वित्त आयोग ने ऐसा इसलिए कहा था क्योंकि उसने राज्यों को केंद्रीय टैक्सों में ज्यादा हिस्सेदारी का प्रस्ताव दिया था। तर्क ये था कि जब राज्यों को ज्यादा राशि मिल रही है तो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम की आवश्यकता क्या है। राज्य सरकारें अपनी प्रायोरिटी से इस पैसों को खर्च करें। लेकिन इस सिफारिश के बाद कई मुख्यमंत्री मेरे पास आए और उन्होंने मुझसे कहा कि अहम क्षेत्रों में सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम को जारी रख जाना उचित होगा। उनकी बातों पर विचार के लिए NITI Aayog ने मुख्यमंत्रियों का एक सब सब ग्रुप बनाया था। साथियों, देश में ऐसा पहली बार हुआ जब सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम को जारी रखा जाए या नहीं, इस योजनाओं में केंद्र की कितनी हिस्सेदारी हो, ये तय करने की जिम्मेदारी राज्य सरकारों के कुछ मुख्यमंत्रियों के सब ग्रुप को दी गई और इन सभी मुख्य सब ग्रुप के साथियों ने सभी राज्यों के साथ सलाह मशवरा करके केंद्र सरकार को दिशा निर्देश दिया।
मुख्यमंत्रियों के सब ग्रुप ने जब अपनी रिपोर्ट दी, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम को लेकर अपने सुझाव दिए, तो तमाम आर्थिक परेशानियों के बावजूद केंद्र सरकार ने उन सभी सिफारिशों को, सिफारिशों को स्वीकार किया और उन्हें तुरंत लागू भी किया। आपको ये जानकर के खुशी होगी कि पिछले दो सालों में केंद्र और राज्यों की दो जाने वाली कुल वित्तीय सहायता में, जो केंद्र से राज्य को दी जाने वाली सहायता है, 40 परसेंट की बढ़ोतरी हुई है, 40 परसेंट इंक्रीज हुआ है। 2014-15 में जहाँ राज्यों को केंद्र के हिस्से से सिक्स लाख सेवेंटी थाउजेंड करोड़ रुपये मिलते थे, वहीं 2016-17 में ये बढ़कर नाइन लाख सिक्सटी थाउजेंड करोड़ रुपये पहुँच गया है। इसमें एक और विशेष बात देखने को मिलती है, पहले केंद्र की तरफ से अगर हंड्रेड रुपये मिलते थे तो उसमें से फोर्टी रुपये राज्य सरकार को सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम पर ही खर्च करना होता था, यानी फोर्टी रुपये टाइट फंड थे, बाकी सिक्सटी रुपये ही राज्य सरकार अपनी मर्जी से खर्च कर सकती थी। अब दो सालों के बाद राज्यों को जहाँ हंड्रेड रुपये की जगह हंड्रेड फोर्टी रुपये मिल, मिले, वहीं हंड्रेड फोर्टी रुपये में उन्हें केवल थर्टी फाइव रुपये ही सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम पर खर्च करना है, यानी टाइट फंड केवल 25 परसेंट ही रह गए। अब 75 परसेंट यानी दिए गए 140 रुपये में राज्य सरकार को 105 रुपये अपनी मर्जी से अपनी योजनाओं पर खर्च करने के लिए स्वतंत्र है। केंद्र सरकार ने इस बात का ध्यान रखा है कि राज्य सरकारों को अपनी योजनाओं को पूरा करने के लिए आर्थिक संकट न आए। तीन साल पहले देश में स्टॉल वर्षों से लंबित प्रोजेक्ट्स की संख्या काफी अधिक थी। आठ से नौ लाख करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट्स को राज्य सरकार के अधिकारियों के साथ बैठकर प्रगति के माध्यम से सुलझाया गया। नेशनल हाईवेज और रेलवेज के क्षेत्र में योजनाओं को सैंक्शन देके वर्क अवार्ड करने के क्रियान्वयन में काफी तेजी लाई गई। दो सालों में नेशनल हाईवेज के निर्माण में लगभग 80 परसेंट वृद्धि हुई।
रेलवेज के कैपिटल बजट में दो गुने से ज़्यादा की वृद्धि की गई। यह सब देश में इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देने, रोजगार को बढ़ाने के नज़रिए से किया गया और ये सफलता राज्य सरकारों को ज़्यादा वित्तीय सहायता देने के बावजूद प्राप्त की गई। मेरा आप सभी राज्यों से अनुरोध है कि आप भी कैपिटल एक्सपेंडिचर पर, इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन पर बल दें। इस देश के विकास की गति को और बल मिलेगा। इसके अलावा स्वच्छ भारत मिशन हो, स्किल Development, डिजिटल पेमेंट हो, इन सभी पर राज्यों ने केंद्र सरकार को नीति निर्धारण में मदद दी है। अब भी बीते चार महीनों में NITI Aayog ने राज्य सरकारों की मदद से देश भर में 100 डिजिधन मेलों का भी आयोजन किया है। कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने भी इन मेलों में खुद हिस्सा लिया। लोगों को डिजिटल लेन देन और कम कैश अर्थव्यवस्था के प्रति जागरूक किया। डिजिटल पेमेंट पर मुख्यमंत्रियों की कमेटी ने कई महत्वपूर्ण सिफारिशें भी की, जिन्हें अमल में लाया जा रहा है। हम सभी एक लक्ष्य को लेकर काम कर रहे हैं। यह लक्ष्य है देश का विकास, भारत का विकास। हम सभी ने अपनी जिंदगी देश के लिए खपा देने का प्रण लिया है। हमारी विचारधाराएँ अलग-अलग हो सकती हैं, लेकिन उद्देश्य एक ही है, देश के सामान्य मानवी की जिंदगी को सरल बनाना, उसकी आशा आकांक्षाओं को पूरा करना। अगर कोई सरकार ये सोचे कि वो सब कुछ अकेले ही कर लेगी तो गलत होगा। सबके साथ से, सबके प्रयास से ही सबका विकास संभव होगा। जब मैं दिल्ली में यहाँ प्रगति की बैठकों में अटके हुए प्रोजेक्टों की समीक्षा करता हूँ तो वो प्रोजेक्ट किसी न किसी राज्य में ही चले चल रहे होते हैं। दशकों से अटके हुए इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट पर जब फिर से काम शुरू होता है, काम पूरा होता है, तो उसका सीधा-सीधा फायदा राज्यों को ही होता है। जब सड़क बनती है, जब पुल बनते हैं, जब रेलवे लाइनें बिछती हैं, तो राज्यों को ही इसका लाभ मिलता है। मुझे खुशी है कि अब राज्यों से भी कई बार कहा जाता है कि प्रगति की बैठक में हमारे राज्य के प्रोजेक्ट की समीक्षा कर ली जाए। जब एक साथ सारे विभागों के अफसर बैठते हैं, मैं खुद उनसे सवाल जवाब करता हूं, तो समस्या का हल भी जल्दी निकलता है। जब स्वच्छ भारत मिशन के तहत आपके राज्य में शौचालय बनते हैं तो उससे फायदा राज्य को होता है, राज्य के नागरिकों को होता है। स्वच्छता का सीधा संबंध स्वास्थ्य से है। कई राज्यों में देखा गया है कि जहां पर स्वच्छ भारत मिशन के तहत अच्छा काम हुआ है, वहां पर गंदगी से होने वाली बीमारियों में कमी आई है। इसी तरह किसी पर्यटन स्थल पर सफाई बढ़ने से, गंदगी का ढेर हटने से फायदा वहां के टूरिज्म को, वहां के अर्थव्यवस्था को, वहां के नागरिकों को मिला है। जब किसी इलाके में लोग जनधन योजना के तहत बैंकिंग व्यवस्था से जुड़ते हैं तो वहां का पूरा आर्थिक सिस्टम बदलता है। राज्य सरकारों को भी अपनी सब्सिडी सीधे उनके खाते में ट्रांसफर करने का एक प्लेटफॉर्म उपलब्ध होता है। जब किसी गांव तक ऑप्टिकल फाइबर पहुंचता है तो इसका फायदा सिर्फ ये नहीं है कि वहां इंटरनेट पहुंच गया, ये पूरे गांव के आर्थिक इकोसिस्टम में बदलाव लाता है। ऐसे कितने ही उदाहरण हैं, कितनी ही योजनाएं हैं, चाहे हम कुर्सी के इस ओर बैठे हों या फिर दूसरी तरफ, हम सभी का लक्ष्य तो देश के गरीब, शोषित, पीड़ित, वंचित को सशक्त करना ही है। इसके लिए मिलकर इस टीम India को अपनी ताकत झोंकनी होगी। देश को आर्थिक और सामाजिक रूप से मजबूत करने के लिए काम करना होगा। बीते दिनों में आर्थिक सुधार से जुड़े कई फैसले लिए गए हैं। इस वर्ष आपने देखा कि वित्तीय प्रबंधन की लोकतांत्रिक प्रक्रिया में एक बेहद महत्वपूर्ण परंपरा की शुरुआत हुई है। इस वर्ष बजट से जुड़ी सभी प्रक्रियाओं, या तो खर्चों से जुड़ी हो या फिर टैक्स से जुड़ी हो, सभी को पूरा 1 अप्रैल से पहले पूरा कर दिया गया है।
ऐसा इसलिए संभव हुआ है कि इस बार बजट लगभग एक महीना पहले एक फरवरी को पेश किया गया। बजट पेश होने के बाद उस पर विस्तृत चर्चा हुई और अगला वित्तीय वर्ष शुरू होने से पहले एप्रोप्रिएशन बिल और फाइनेंस बिल पास हो गए। जबकि पहले होता यह था कि बजट पास होते होते मई का आखिरी कालखंड आ जाता था, तब तक वाटर अकाउंट के सहारे काम चलता रहता था। इस दौरान केंद्र सरकार की योजनाओं और उनके इम्प्लीमेंटेशन का लटके रहना बहुत स्वाभाविक था। जब बजट को मंजूरी मिलती थी, उसके बाद मंत्रालय अलग-अलग विभागों को अलग-अलग योजनाओं के लिए एजेंसियों और राज्यों को बजट आवंटन करती थी। ऐसे में जिस समय योजनाओं पर सबसे ज्यादा तेजी से काम किए जाने की आवश्यकता होती थी, उसी समय वो ठंडे बस्ते में पड़ी रहती थी। इसके बाद योजनाओं को पैसा जमीन तक पहुंचते पहुंचते मानसून आ जाता था। मानसून में जमीन पर कितना काम हो पाता है ये आप सभी को पता है। यानी कुल मिलाकर बजट पेश होने से लेकर मानसून खत्म होने तक के पांच छह महीने बेकार हो जाते थे, Vikas के काम ठप हो जाते थे। इसके बाद काम योजनाओं पर काम शुरू होता था। जब योजनाएं थोड़ी रफ्तार पकड़ती थी तब फिर अगले वित्तीय वर्ष की समा वित्तीय वर्ष की समाप्ति और अगले वित्तीय वर्ष का समय आ जाता था। फाइनल क्वार्टर में फिर भागदौड़ शुरू होती थी कि ज्यादा से ज्यादा खर्च कर लिया जाए। इसके भी कई तरह के खेल चलते हैं जिससे आप भली भांति परिचित हैं। अक्सर जब पूरा पैसा खर्च नहीं होता था तो उसे कभी-कभी सरेंडर भी करना पड़ता था। अब ये सब बीते दिनों की बात होने जा रही है। वित्तीय वर्ष की शुरुआत में ही बजट को पास करके ये सुनिश्चित किया गया है कि योजनाओं के लिए तय राशि शुरुआत से ही मिले और फिर उन पर सही तरीके से पूरे साल काम हो। साथियों, सरकार के इस प्रयास का राज्यों को भी काफी फायदा हुआ है। राज्यों की इस बार पहले से पता चल गया है कि सेंट्रल टैक्स और केंद्रीय योजनाओं में हिस्सेदारी के तौर पर उन्हें कितनी राशि मिलने वाली है। ये तस्वीर साफ होने से राज्यों को भी अपना बजट बनाने और अपनी योजनाओं को लागू करने में मदद मिलती है।
इस वर्ष एक और बड़ा आर्थिक सुधार प्लान और नॉन प्लान स्कीमों के बीच भेद को खत्म करने के लिए किया गया है। वैसे इसका सुझाव 2011 में रंगराजन कमेटी ने दिया था। कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में विस्तार से समझाया था कि प्लान और नॉन प्लान की वजह से अर्थव्यवस्था को कितना नुकसान होता है। दरअसल कौन सी चीज प्लान हो या कौन सी चीज नॉन प्लान हो, यह तय करने का कोई बहुत स्पष्ट तरीका नहीं था। कई बार बच्चों में पोषण से जुड़ी योजनाओं और उनकी स्कॉलरशिप को नॉन प्लान में रखा जाता था। जनकल्याण से जुड़ी योजनाओं को भी नॉन प्लान मान लिया जाता था। रंगराजन कमेटी ने साफ कहा था कि जो व्यवस्था चली आ रही है उसे खत्म कर देना चाहिए। रंगराजन कमेटी की सिफारिश को स्वीकार करते हुए अब इस वर्ष से नई आर्थिक व्यवस्था की शुरुआत की गई है। अब उन खर्चों पर सरकार का ज्यादा जोर होगा जो Vikas से जुड़े हुए हैं, जन कल्याण से जुड़े हुए हैं। जो खर्चे प्रशासनिक मद में आते हैं उन पर जोर कम दिया जाएगा। ये बदलाव करते समय इस बात का विशेष ध्यान रखा गया है कि शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स से जुड़ी योजनाओं के बजट आवंटन में और वृद्धि की जाए। इस वजह से जहां 2014-15 में शेड्यूल कास्ट के लिए 30,604 करोड़ का बजट आवंटन हुआ था, वहीं इस वर्ष के बजट में उनके लिए 52,393 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। इसी तरह वर्ष 2014-15 में, 2014-15 में शेड्यूल ट्राइब्स के लिए 21,216 करोड़ रुपए आवंटित हुए थे। अब इस वर्ष ये बढ़कर 31,920 करोड़ रुपए हो गए हैं। साथियों, गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी GST का पास होना भी इस देश के संघीय ढांचे की मजबूत इच्छा शक्ति का प्रतीक है। एक ऐतिहासिक आर्थिक सुधार है।
इसका श्रेय देश की संसद और देश के सभी मुख्यमंत्रियों को जाता है। अलग-अलग राजनीतिक विचारधारा होने के बावजूद जिस तरह हम देश के Vikas के लिए एक कॉमन प्लेटफॉर्म पर आए हैं, वो बहुत ही सकारात्मक कदम है। आज इस अवसर पर मैं इस ऐतिहासिक बदलाव में आपके योगदान के लिए आपका आभार व्यक्त करता हूं। GST को लेकर जिस तरह की आम सहमति बनी, उसे इतिहास में कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के यादगार प्रतीक के रूप में स्मरण रखा जाएगा। यह एक यूनिक केस है जहां पॉलिसी को ड्राफ्ट करने से लेकर के कानून बनने तक केंद्र और राज्य सरकारों ने मिलकर के काम किया। GST के ड्राफ्ट में राज्यों से मिले कई सुझावों को शामिल किया गया। ये वास्तव में एक राष्ट्रीय उपलब्धि है जिसका हम सब गर्व कर सकते हैं। GST एक ब्रॉड बेस्ड ट्रांसपेरेंट सिस्टम है। ये भारत के संतुलित Vikas के लिए आवश्यक है। ये विशेष तौर पर देश के पिछड़े राज्यों को आगे आने में मदद करेगा। जो राज्य पहले से Vikas के मापदंडों में आगे चल रहे हैं, उन्हें शुरुआत में थोड़ी कठिनाई होगी, लेकिन जब पिछड़े राज्य आगे बढ़ेंगे तो उनका भी बोझ कम होगा। वरना पहले आगे बढ़े हुए राज्यों का जोर पिछड़े राज्यों को खींचने में ही निकल जाता था। इसलिए अगले 10 वर्ष बहुत ही सुनहरा मौका है GST का ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाने के लिए। मेरा राज्यों से आग्रह है कि GST लागू करने के लिए अच्छी टीम बनाएं, अच्छे अफसर तैनात करें, इसे सही तरीके से लागू करने के लिए मजबूत सिस्टम तैयार करें। आप देखिएगा कि कैसे राज्यों को कम समय में ज्यादा फायदा मिल रहा है। अभी यहां पर GST पर एक प्रेजेंटेशन भी दिया जाएगा, जिसमें और भी बातें विस्तार से समझाई जाएगी। आपकी कुछ आशंकाएं अगर बची हैं तो उनका भी समाधान हो जाएगा। आप याद करिए, जब वैट आया था तब भी तो कई राज्यों को उसके शॉर्टफॉल को लेकर चिंता थी। तब कुछ राज्य इससे जुड़े नहीं, लेकिन बाद में सबने देखा कि इससे लाभ हो रहा है। इसी तरह मुझे उम्मीद है GST को लेकर भी अगर कुछ राज्यों में अब भी संदेह है तो वो भी समय के साथ दूर हो जाएगा। GST सिर्फ One nation वन टैक्स ही नहीं है, सिर्फ One nation वन गेन भी नहीं है, बल्कि ये One nation One aspiration और One nation वन determination का भी प्रतीक है। साथियों, परिवर्तन संसार का नियम है। बदलते युग के साथ हमारी व्यवस्थाओं का बदलना भी आवश्यक है। जैसे एक चर्चा बीते दिनों शुरू हुई है देश में एक साथ चुनाव की, राष्ट्रपति जी ने भी इसका समर्थन किया है। देश के भविष्य से जुड़ी इस चर्चा को और आगे बढ़ाए जाने की जरूरत है। केंद्र और राज्यों के चुनाव एक साथ कैसे हो, केंद्र, राज्य और स्थानीय स्वराज्य संस्थाओं के चुनाव एक ही समय में कम से कम कालखंड में कैसे पूर्ण हो जाए, इस पर गहन चिंतन करके हमने नतीजे पर पहुंचने के समय की मांग है। NITI Aayog ने भी भविष्य की हमारी चुनौतियों को समझने के लिए, उनके लिए नीतियां बनाने के लिए सामूहिक प्रयास शुरू किया है। अब से कुछ देर में जो प्रेजेंटेशन होंगे उनमें इसे विस्तार से आपके सामने प्रस्तुत किया जाएगा। हमारा देश आज विश्व का सबसे युवा देश है। इस युवा देश की एस्पिरेशंस को ध्यान में रखते हुए, उसकी ऊर्जा को ध्यान में रखते हुए हमें उसके लिए नए मार्ग बनाने होंगे, नए अवसर खोजने होंगे। इसलिए NITI Aayog में एक नई अप्रोच के साथ अगले 15 वर्षों की योजनाओं का एक खाका तैयार किया जा रहा है।
इनमें देश के लिए लॉन्ग टर्म vision समाहित होगा। इसी तरह अगले सात वर्ष के लिए मिड टर्म नेशनल एजेंडा को ध्यान में रखते हुए भी लक्ष्य तय किए जा रहे हैं। 2020 तक के लिए अगले तीन वर्षों का एक्शन प्लान क्या होना चाहिए, इस पर भी काम किया जा रहा है। देश के इतिहास में ये भी अपनी तरह का पहला प्रयास है जहां तीन वर्ष से लेकर के पंद्रह वर्ष तक के लिए रणनीति बनाई जा रही है। ये रणनीति निश्चित तौर पर बिना राज्य सरकारों के सहयोग के संभव नहीं है। आखिर केंद्र में जो योजनाएं बनती हैं उनकी आखिरी परिणति तो राज्य की ही जमीन पर नजर आती है। लाभ राज्य के लोगों ही होता है और राज्यों के प्रयासों से समग्र देश को इसका लाभ मिलता है। साथियों, मैं गवर्निंग काउंसिल में टीम India का एक बार फिर स्वागत करता हूं। मुझे उम्मीद है कि अगले कुछ घंटे नए विचारों, नए संकल्पों के निर्माण में बहुत महत्वपूर्ण साबित होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।